ससुराल में दुकान आईए आईए मेरे दुकान पर आईए यहाँ डुपलिकेट चीज़े मिलती है मेरे ग्राह कहाँ छोड़िए देवर जी वनना मेरा हाथ उठ जाएगा यह कहानी शुरू होती है वन्श राज परिवार की घर से जहाँ आपने आफिस से दुपेर को ही दिलिप लाटाता है जिसे देखर उसकी मा आश्चिरे से उसे पूछती है अरा दिलिप तो इस वाट दिलिप कुई जवाब नहीं देता और सिर्फ पकड़ कर बैठ जाता है सब खत्म हो गया मा मेरी नौकरी चली गई अब कैसे मेरा घर चलेगा मा अब क्या होगा उसकी आवाज सुनकर सभी वहाँ इखटे हो जाते हैं पर आप तो उस ओफिस में कितने सालों से थी जी फिर उन्होंने आपको क्यों निकाल दिया वही तो निलि मा कितने ओफर्स आये थे मुझे बागी कंपनियों से पर मैंने कभी अपनी कंपनी के साथ धोखा नहीं किया और आज उन्हें सस्ते में काम करने वाले इंप्लोईज मिल रहे हैं तो उन्होंने मुझे ही सड़क पर लाखड़ा कर दिया मैं परबाद हो गया निलि मा मैंने तुम्हारे घरवालों को वचन दिया था कि तुम्हें कभी भी भूखा नहीं सोना पड़ेगा पर मुझे पता रही अब क्या होगा आगे अरे शुप शुप बोलिये जी आप में बहुत टेलेंट है कोई न कोई नया काम मिली जाएगा जी और अभी हमारी हालत ऐसे भी कोई खराब नहीं है मर गया हूँ क्या मैं जो तू फूट फूट कर रो रहा तेरा बाप अभी जिन्दा इन बूरी हड़ियों में बहुत जाने बिटा मेरे खाते से जो पैसे आते हैं उससे तेरा घर चल जाएगा परिशान न हो बहु जी अपनी सेविंग अकाउन का इंट्रेस्ट जेड जी को दे देंगे तो रसोई में वो जो पैसे देते हैं वो भी शुब जी को ही पूरी तरह से भरने पर जाएगे सारा लोड तो हम पर ही आ जाएगा यही बागी था बस मुझे बोलना तो नहीं चाहिए जेड जी पर ये भी तो आफिस जाती हैं अगर आप में काबिलियत है तो आफिस वाले आपको निकाल ही नहीं सकती याद कीजी आपसे कोई गलती तो नहीं हुई न क्या ये समय है ये सब बोलने का बहू तुम्में अकल वकल है की नहीं दिलिप को अपने घरवालों की बात सुनने की बात हिम्मत मिलती है और अगले दिन से ही वो नए काम की तलाश में निकल पड़ता है समय का करिश्मा देख रहे दिलिप जी मेरा मैनेजर सामने से आपके पास ओफर लेकर गया था पर उस वक्त तो आपको अपनी कंप्टी के साथ लोयल्टी निबानी थी उस दिन अगर आप मुझ से हाथ मिला लेते तो ये दिन नहीं देखना पड़ता आप खेर मेरे ओफिस में अल्रेडी नीट से ज्यादा एंप्लोईज है मैं आपको नौकरी पर नहीं रख सकता दिलिप कई कंपनियों में इंटर्व्यू देता है पर उसे कहीं भी काम नहीं मिलता मा मैं बुरी तरह परिशान हो गया हूँ कोई काम ही नहीं मिल रहा नहीं जाने कैसे काम मिलेगा मुझे मुझे तो लोगों की दलाली करना पसंद ही नहीं बिटा तुम लोगों आफिस जॉइन कर रहे थे तब तुम मैं पहले से कहता था कि खुद का काम कर लो वही अच्छा है खुदी मालिक खुदी नौक देख तुम मेरी बात मान और कोई बिजनस कर ले कोई दुकान खोलने के लिए भी तो रेंट पर दुकान लेनी पड़ेगी ना बाओ जी दो-तीन मैंने तो दुकान को सेट अप करने में ही चला जाता है तब तक फिजुल में बैठे-बैठे रेंट चुकाते रो तुझे बाहर क्यों जाना है हमारे घर के नीचे ही खोले दुकान थोड़ा रिनोवेशन में पैसा लग जाएगा वही ना और क्या होगा पर जगा तो अपनी रहेगी बाप पिता जी ये तो मैंने सोचा ही नहीं था बाप बाप पता है पिता दिलिप अपने घर के नीचे ही दुकान बनवा लिता है और इसमें राशन का माल गिरवा लिता है आपका काम सही से चल पड़े वही या भगवान कर ऐसा ही हो वैसे तो लोग अभी से ही मेरा नंबर लेने लगया है मौले वालोंने तो पहले ही कहा दिया है कि अब वो महीने का राशन मुझ से ही लेंगे मैं तो कहता हूँ शुब तु भी मेरे साथ इस बिसनस में आजा तु अपने ओफिस जाया करना पर तेरी भी इसमें हिस्सेदारी रहेगी तो अच्छा ही रहेगा संडे को तु भी हिसाब देख लिया करना तो क्या ये दुकान मेरी नहीं है बया तुम भी न ये सारी बाते महीं खड़ी रेशमा सुन लेती है सुनिये जी मुझे आपसे दो मिनट बात करनी थी जरांदर आईए शुब रेशमा की पास जाता है ये लोग बड़े कुसुगने अब भूल कर भी जेट जी की काम में पैसे मत लगा दीजीगा ये सब तो भट्टा बिठा कर सर पर हाथ रखकर बैठ जाएगी और भी कार में आपकी लगाई रखम फस जाएगी अच्छा जैसा तुम बोलो रिशमा शुब लोट कर अपने भाई की पास जाता है ओ भाईया क्या है ना अपने आफिस के काम से इतना ओवर लोड़ेर रहता हूँ काम मुझे टाइम मिलेगा बिजनिस देखने का और वैसे भी ये कस्टरमर को संभालना ना मेरे बस की नहीं है आप संभाल ये दुकान दिलिप अपने किराने के दुकान की उपनिंग कर देता है पहले ही दिन ग्राहको की भीड उसके दुकान पर उमड पड़ती है अरा भाई आमका एक साबन देदा भाई दो किलो आटा तोल देना मुझे घर पहुचना है अरी येर तुने मेरे महिने का राशन पैक किया की नहीं हाँ हाँ मैं सबको एक एक करके सारी चीज़े देता हूँ बस दो मिनट वेट कर लो विलिप की खुशी का कोई ठेकाना नहीं रहता शुरुआतम से बड़ी घबराट हो रही थी कि उसका काम कैसे चलेगा पर भगवान की कृपा से पहले ही दिन उससे बहुत अच्छी बोनी हो जाती है बाओ जी लीजे 20,000 रुपे मेरे पहले दिन की बोनी ये पैसे आप रखिए और कल से गल्ले पर आप ही बैठेंगे अरे बिटा तू संभाल गल्ला इनकी ऐसे भी उम्र हो गई है कुछ का कुछ हिसाब कर देंगे बाओ जी की नजर इतनी भी कमजोर नहीं हो ये मा वैसे भी गल्ले को संभालती हुए ग्राहकों को सामान देना मुश्किल की बात हो जाती है बाओ जी गल्ला देख लेंगे और मैं ग्रहकों को सामान निकाल कर दे दिया करूँगा केशव दिलिप की सर पर हाथ फेरता है और उन पैसों को कीकई के हाथ में पकड़ा दीता है अगले दिन दोनों बाप बेटे समय पर दुकान खोलने नीचे आते हैं पर दुकान के बाहर पहले से ही लंब में लाइन लगी हुई थी भाई तो थोड़ा जल्दी दुकान खोल लिया कर नौ बजे कौन खोलता है साथ बजे दुकान खोल लिया कर भाई हमें आफिस घर के लिए भी तो निकलना होता है अहाँ हाँ बिटा बस दो मिनिट दिलिप तो जल्दी से दुकान खोलने बिटा दोनों फॉरन दुकान खोलते हैं, दिलिप ग्रहकों को राशन का सामान निकाल कर देता जाता है, और केशो सबसे पैसे लेता है, आपने सही कहा था पिता जी, मुझे बिस्दिस करना चाहिए था, असी अजार की कमाई, मेरे तो आसू नहीं रुग रहे हैं, और ये समना आप दिलिप जो पैसे कमाता, उसे अपने मा बाओ जी को देतिया करता, दिलिप के बढ़ते मुनाफे को देखकर, रेशमा अंदर ही अंदर जलने लग जाती है, और उसे अपने पती को दुकान में हिस्सेदार नाब बनने देने पर बढ़ा अफसोस होता है, नजाने मुझे कि इस घड़ी में उन्हें दुकान का हिस्सेदार बनने से मना करतीया था, पर अब तो कुछ करना पड़ेगा, रेशमा रसोई में जाती है, और जोर-जोर से कुछ तो कुछ बढ़बर करती हुई बरतनों को पटकने लगती है, अरे रेशमा क्या हुआ, कोई बात हुई है क् माबात तो हम ही करने वाले हैं न, यहाँ पर बाकी सब तो मौन साधे बैठे रहते हैं, अरे क्या हो गया रेशमा, इतनी जोर-जोर सा क्यों चिला रही हो, अब जब घर के माबाप ही बच्चों में भेदभाव करने लगी, इंसान कुड़-कुड़ तो करेगा ही न, अब शुप जीठ है रे श्रवनकुमार, माबाप के प्यार में अंधे, उन्हें तो दिखी नहीं रहा कि इस घर में उनकी पीट पीछे क्या शड़ियंद्र हो रहा है, आप लोग उन्हें तो दुकान के नाम पर घर का नीचे का आदा हिस्सा आपी से ही जेट जेठाने को दे द कि इस घर में उनकी पीट पीछे क्या शड़ियंद्र हो रहा है, आप लोगों ने तो दुकान के नाम पर घर की नीचे का आदा हिस्सा अभी से ही जेट जेठाने जी को दे दिया, ये सब क्या बोल रही है तो बहुँ, साफ साफ बोल, अब जो दिख रहा है वही बोल रही ह पर क्या है न, इन्हें रोने की आदत नहीं है न जेठ जी की तरह, तो इनका दुक किसी को दिखता है नहीं है इन्होंने तो देवर जी को कहा ही था, दुकान में हिस्सेदार बनने के लिए, फिर देवर जी नहीं मना कर दिया, इसमें हमारी क्या गलती? वो क्या है न, जेठानी जी, आप लोगों की मदद करने आपके साथ ससूर जी बैठें, इतनी अच्छी किस्मत शुप जी की होती, तो बिचारे कपके एक नया बिस्नस शुरू कर चुके होते, पर उनके जरूरत के वक्त तो सब भिखारी बन कर बैठ जाते हैं चुप बहु, एक बब चुप, एक शब्द और नहीं, बहुत तखलीफ होरी है नא तुझे, तो अब से तू उपर के हिस्से में रहेगी, मैं और तेरे ससूर जी, दिलिप और निलिमा के साथ नीचे के हिस्से में रहेंगे, तुझे हिस्सा चाहिए न, तो उपर का पुरा माला तेरा बस हम सब आज ही नीचे शिफ्ट हो जाएंगे पर माजी नीचे की फ्लोर में ना तो कीचन है ना कोई कमरा अरे बड़े बुरे दिन देखें मैंने और तेरे से सुनने बहू तभी तो आज दो तल्ले का मकान बन गया जैसे हमने ये मकान खड़ा किया था नीचे के मनजिल में दुकान के पीछे के हाल में शिफ्ट हो जाते हैं उसी हाल की एक तरफ कीचन बना देते हैं और चारों जमीन पर ही बिस्तर लगा कर सोने लग जाते हैं मा मैं कल से ही मिस्तरी को बिलवा कर काम पर लगवा देता हूँ काम कल ही शुरू हो जाए तो दो महीने में नीचे का घर बनकर तयार हो जाएगा अरे बेटा तुने अभी अभी तो काम शुरू किया है अरे तुम टेंशन मतलो मा दुकान तुमारे और बाउजी के आशिरवात से अच्छी चल रही है दिलिप नीची के फ्लोर पर काम लगवा देता है मजबूरी में दो महीने के लिए केशव, कीकई, दिलिप और निलिमा को दुकान में ही सोना पड़ता इसी तरह दो महीने बीच जाते हैं और उनका घर बनकर तयार हो जाता है निलिमा पूरे महले में अपने घर के ग्रह प्रवेश का प्रसाद बाटती है उसी प्रसाद को लेकर रिश्मा के पास भी जाती है लगता है जेट जी का काम बड़ा अच्छा चल रहा है जेठानी जी अच्छा तरीका अपनाया है उन्होंने खेर अब शुप जी भी बिसनिस खोलनी की सोच रहे है बहुत जल्द हम भी एक फ्लैट ले लेंगे निलिमा कुछ नहीं कहती और वापस नीचे चली जाती है शुप के आती ही रिश्मा उसके कान बना शुरू करतीती है बस यही बाकी था देख लीजी अपने भाईया भावी को पूरा नया तल्ला खड़ा कर दिया दो महिने में और हमें दे दिया यह पुराना फ्लोर मैं तो आपको कहती हूँ आप भी बिजनस शुरू करती जी मैं समझती नहीं क्या कि नीचे के तलने में तो दुकान खुझ सकता है उपर के तलने में तो नहीं तो घूम फिर कर फाइदा तो उन लोगों का ही हुआ ना आज तो हमारे बच्चे नहीं है पर कल जब बच्चे होंगे उनके खर्चे आपके सर पर आएंगे तो आप कैसे सब समाल लेंगे क्या भीतेगी उन पर जब जेट जिठानी जी के बच्चे बड़े स्कूल में जाएंगे और हमारे बच्चों को मजबुरन छोटे स्कूल में जाना पड़ेगा ये तो मैंने सोचा ही नहीं था रेश्मा तुम सही कहती हो मैं अभी मां से बात करता हूँ गुस्से में शूब सीधा नीचे अपनी मां के पास जाकर कहता है मुझे दुकान खोलनी है मगर नीचे के सामने का हिस्सा तो तुमने पहले ही भईया को दे दिया है तो मैं कहां दुकान खोलू मां उपर वाले मंजिले पे तो मेरे पास कोई आएगा नहीं इस घर पर मेरा भी तो हिस्सा है अगर ये बटवारा सही से होता तो नीचे में दुकान का आधा हिस्सा मुझे मिलता कुछ नहीं तो मैं अपने हिस्से को किराय पर लगाता तो कम से कम 15,000 रुपय तो आते अरे कम से कम उससे मेरा घर तो चल जाता किसी के सामने मुझे हाथ तो ना पहलाना पड़ता ये सारी बाते दिलिप सुन लेता है और सीधा गल्ले से 15,000 निकाल कर शुप के हाथों में रखते हुए कहता है तुझे पैसे के ज़रत है न तो गल्ला खुला है पेता जिसे पैसे ले लिया कर ये ले 15,000 समझ लेना तेरे किरायदार ने तुझे भाड़ा दे दिया है हर मेने 15,000 तेरे पास पहुंच जाया करेंगे शुप कुछ नहीं कहा पाता और उन पैसों को लेकर वापस अपनी पत्नी के पास आ जाता है बैस बना दिया उन्होंने बेवकुफ आपको आप ना सही में बड़े भोले हैं शुप जी जरसोचिए जीट जी आपको 15,000 देने राजी क्यों हो गया क्योंकि वो जानते हैं कि इसी दुकान से उन्हें लखो की कमाई हो रही है तो 15,000 देकर इसका मुँ बंद करवा दो मुझे तो एकी रास्ता समझ में आता है कि हम भी जेट जी की दुकान के ठीक सामने अपनी किराने के दुकान खोलते और होता भी यही है शुब अपने भाई की दुकान की ठीक सामने किराय पर दुकान लेकर राशन की दुकान खोल लेता है सुबसे तो एक ग्राहक नहीं आया रेश्मा भाईया ने तो जब दुकान खोली थी बहार लंबी लाइन लगी हुई थी अब जब घर वाले ही कमाई पर साम की तरह बैठ जाए तो कमाई हो कैसे सेल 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 महिनी का राशन एक साथ ले जाने पर दो सो रुपे का फाइदा एवन क्वालिटी का खाना है अगर खाना तो राशन शुब किराने वाले से ही ले जाना दोनों के आवाज सुनकर कुछ लोग वहां पहुँचते हैं अरे शुब तेरे भाईया ने भी किराने की दुकान खोल रखी है और तूने भी किराने की दुकान खोल ली और वो भी किसी और के घर के नीचे वो भी किराय पर अपने घर के नीची दुकान क्यों नहीं खुली मतलब ये बात सच है कि तुम्हारे परिवार में अब बटवारा हो गया है अब क्या कहूं भाईया अब जब घर वाले भी आपको नौक रोसा ट्रीट करने लगी तो आदमी जाए कहां हमें ना हिस्सा दिया ना पैसा जिस कारण हमें किसी और के घर के नीचे एक राय पर दुकान लेनी पड़ी अपना हिस्सा लेने तो खुद खड़ा होना पड़ता है बैन आज कल तो ये हर घर का किस्सा हो गया है खेर मुझे एक किलो आठा तोल दो लोग शुप की दुकान पर आते तो सही पर मसाले की बात लेकर वापस लट जाते ऐसे नीचे लेगा जी चले मेरे साथ घर के नीचे दुकान पर कस्टमर्स के सामने आईए आईए मेरी दुकान पर आईए यहाँ डुपलिकेट चीज़े मिलती है मेरे ग्राहक का हाथ छोड़िये देवर जी वनना मेरा हाथ उठ जाएगा इसी भावी के लिए जान देती थे न आप मेरी भावी मेरी भावी लीजिए आज आपकी भावी ही आप पर हाथ उठाने की बात कह रही है अरो कुछ तो रशेम करो तुम दोनो जग हसाई हो रही है अपना पेट पालने के लिए मैनत तो करने ही पड़ेगी न बावी जी क्योंकि मेरे सर पर तो किसी का हाथ नहीं है मेरी मदद करने वाला तो यहां कोई नहीं है जो मुझे समझ में आएगा वही करूँगा मैं अब लोग हसे तो हसे जब शुब यह सब कहरा होता है रेश्मा वही पड़े चावल और आटे की बोरियों में जमाल गोटा का पावडर मिला देती है छोड़िये जी इन लोगों से बात करके कोई फाइदा नहीं हमें तो दो पैसे कमा कर अपना घर चलाना है चली दुकान पर चलते है ग्रहा काकर दिलिप की दुकान से राशन लेकर जाते हैं जिससे खाकर उनकी तब्यद बिगड़ जाती है और एक साथ कई सारे लोग उसके दुकान के बाहर तमाशा करने लगते है मारो इसे दो पैसे क्या कमाने लगा खाने में मिलावट करने लगा भया इतने गिर जाएंगे ये मैंने नहीं सोचा था लोगों की सहथ के साथ भी खिलवाड करने लगे अब ये लोग धीरे धीरे लोग दिलिप की दुकान छोड़ कर शुब की दुकान पर जाना शुरू करतेते हैं शुप का काम बड़ा ही अच्छा चलने लग जाता है और एक दिन जब वो गल्ले पर बैठा हुआ होता है अचानक उसकी सीने में दर्द उठता है अपने पती को तडपता देख रेश्मा जोर-जोर से चीकती है जिससे सुन्दले उसकी पत्नी और बाकी सभी लोग भी वहाँ पहुचते है कभी किसी का हक नहीं माना चाहिए और मैंने वही किया लगता है उसकी सजा मुझे मिल रही है मेरे स्वाग को कुछ नहीं होना चाहिए मुझे नहीं चाहिए दन दौलत मुझे खुच रहीं चाहिए सभी भाग कर शुब को डॉक्टर के पास लेकर जाते हैं शुब ठीक हो जाता है पर इस हाथसे से रेश्मा के अंदर का घुरूर हमेशा के लिए खत्म हो जाता है और उसके बाद दोनों भाई मिल जूल कर एक साथ काम करने लग जाते हैं